तो दोस्तों शुरुआत करते हैं Hotel King पार्ट नाइन की। जेवान को पता चलने के बाद वो रोमन ली से बोल रहा होता है, क्या तुम्हारे लिए फ़न था कि तुमने हम सबको डिसीव किया है? रोमन ली कुछ भी नहीं बोल रहा होता। फिर बैकमी जेवान से पूछ रही होती है, क्या तुम मोने की साइड में हो? तभी मोने बोलती है, हाँ ये मेरी साइड में है, आप इस पर ट्रस्ट कर सकती हो। ये सुनने के बाद बैकमी बोल रही होती है कि हम सबको एक छोटी ट्रिप पे जाना चाहिए। फिर वो उन सबको अपने ऑफिस में ले जाती है और वहाँ पर उन सबके सामने कुछ डायरीज रख देती है। जेवन उन डायरीज की ओर देख रहा होता है। बैकमी पूछ रही होती है, तुम इस डायरीज को पहले से ही जानते हो ना? जेवन बोल रहा होता है कि ये डायरी मोने के फादर की है, क्योंकि मैंने उन्हें इस डायरी में लिखते हुए देखा है। बैकमी मोने से बोल रही होती है कि ये सिर्फ डायरी नहीं है, बल्कि इसमें तुम्हारे फादर ने जब तक वो काम करते रहे इस होटल में सारी बातें लिखी हैं, उनके मैनेजमेंट फिलोसफी, उनके रिस्क एम्प्लॉयमेंट प्लान, सारे स्टाफ मेंबर्स की डिटेल्स और ख़ासकर होटल सील की वीकनेस भी। जेवन बैकमी से पूछ रहा होता है कि आपने डायरी पढ़ी है, बट बैकमी मना कर देती है। फिर मोने वो डायरीज लेने के लिए जा रही होती है और बैकमी उसे रोक लेती है और बोल रही होती है कि जब तक कि तुम पूरी तरीके से सीईओ नहीं बन जाती ये डायरी मेरे पास ही रहेंगी। जेवान बैकमी से पूछ रहा होता है कि अगर ये डायरी मोने नहीं रख सकती है तो फिर आपने ये डायरी हमें क्यों दिखाई? बैकमी बोल रही होती है कि मोने की हेल्प करेगी एक मोटिवेटर की तरह, क्योंकि अभी भी वो पास्ट के इमोशन में जी रही है। फिर बैकमी वहाँ से चली जाती है। फिर जेवान उसके पीछे जाता है, उससे पूछ रहा होता है कि आपको चेयरमैन ने डायरी कब दी, क्योंकि जिस दिन उनकी मौत हुई थी उससे एक घंटा पहले वो ये डायरी लिख रहे थे। फिर बैकमी बोलते हैं कि इससे तुम्हारा कोई लेन देना नहीं है और तुम मुझसे ये क्वेश्चन पूछ कर इसका जवाब नहीं ले पाओगे। ये कहकर बैकमी वहाँ से जा रही होती है। तभी जेवन उसे रोक लेता है और पूछ रहा होता है कि तुम्हारे पास सिर्फ ग्यारह डायरी है, एक और डायरी कहाँ पर है? बैकमी बोल रही होती है कि चेयरमैन ने सिर्फ मुझे ग्यारह ही डायरी दी है। इसके बाद जेवान जोंगू से मिलने के लिए जाता है और वो पुलिस की कस्टडी में होता है। जोंगू अपनी बेटी के बारे में जेवान से पूछ रहा होता है। फिर जेवान बोल रहा होता है वो बिल्कुल ठीक है। इसके बाद जोंगू बोल रहा होता है कि तुम्हें इतने वियर्ड ख्याल कहाँ से आए हमारे रिलेशन के बारे में कि मैं तुम्हारा फादर हूँ, तुम्हारी फैमिली मोने है बल्कि मैं नहीं हूँ। तो फिर जेवान उसके सामने एक रिपोर्ट रखता है और बोल रहा होता है कि आपने मुझे बताया था कि चेयरमैन आसंग ने मेरी मॉम को आपसे छीन लिया, उसका रेप करा, उन्हें मार दिया, बट ये सब चेयरमैन आसंग ने नहीं किया था, बल्कि ये सब तुमने किया था। ये कहकर जेवान वहाँ से जा रहा होता है। फिर जोंगू बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें ब्लेम करना है तो फिर तुम अपनी मॉम को ब्लेम करो, और वैसे ही मैं तुम्हारी मॉम को बहुत प्यार करता था, बट वो मुझसे नफरत करती थी। जेवान कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है। इसके बाद जोंगू याद कर रहा होता है कि आज से कई साल पहले जब वो चेयरमैन आसंग के साथ स्कूल में था तो फिर चेयरमैन आसंग उसे thank you बोल रहे होते हैं। वो जोंगू से बोल रहे होते हैं कि जो भी तुमने क्वेश्चन सेलेक्ट किए थे वही मेरे एग्जाम में आए थे। फिर वो उसे गिफ्ट दे रहे होते हैं। फिर वहाँ पर चेयरमैन आसंग की ग्रैंडमा आती है और वो गिफ्ट फेंक देती है। फिर वो जोंगू को डांट रही होती है और उसे नीचा दिखा रही होती हैं। इसी वजह से जोंगू ने फैसला कर लिया होता है कि जो भी चेयरमैन आसंग के पास होगा वो सारी चीज़ें उससे ले लेगा। जेवान होटल के बाहर होता है तो फिर वहाँ पर मोने आती है और वो उससे बात कर रही होती है। फिर वो उससे बोल रही होती है कि बैकमी इतनी अमीर है बट वो अभी भी होटल में काम कर रही है। जेवान बोल रहा होता है मुझे लगता है कि उसका कोई ना कोई स्पेशल रीज़न होगा और जब भी तुम बैकमी के साथ हो तो फिर तुम थोड़ी केयरफुल हो जाओ। मोने जेवान से बोल रही होती है क्या तुम पहले की तरह जेवान बन सकते हो, क्योंकि मुझे कुछ कहना है। तो फिर जेवान पूछ रहा होता है कि तुम क्या कहना चाहती हो। इसके बाद मोने बोल रही होती है कि तुम्हें किसी ने थ्रेटन किया था, इस वजह से तुम ये सब कर रहे थे। जेवान बोल रहा होता है कि तुम्हारे कुछ कहने से कुछ भी चेंज नहीं होगा।
फिर मोने बोलती है, अगर मैं कहूँ कि मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल ठीक हूँ और जो भी तुमने किया है मैं सब कुछ भूलने को तैयार हूँ, फिर भी जेवान मना कर देता है। फिर मोने पूछ रही होती है, क्या कोई ऐसी बात है जो कि मैं नहीं जानती हूँ? मैं एक रियल चेयरमैन बनना चाहती हूँ और मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, इस वजह से मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ रहो। रात को बैकमी अपने ऑफिस में होती है और बात कर रही होती है और उनसे बोल रही होती है कि तुम्हें सिक्सटी परसेंट रिजर्वेशन कैंसिल करनी है। अगले दिन मोने होटल आती है तो फिर से पता चलता है कि जो उसके होटल में एक सेलिब्रिटी का कॉन्सर्ट होने वाला होता है वो कैंसिल हो गया होता है। ये बात जेवन को पता चल जाती है। फिर वो अपने स्टाफ मेंबर से बोल रहा होता है, तुम्हें पता लगाना है कि वो सेलिब्रिटी कहाँ पर है, क्योंकि मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो फिर वो स्टाफ मेंबर बोल रहा होता है क्यों ना हम इस काम के लिए सॉन्ग से हेल्प लें। फिर वहाँ पर मोने पहुँच जाती है और बोल रही होती है कि अब से ये मैं हैंडल करूँगी। फिर वो स्टाफ मेंबर को वहाँ से भेज देता है। फिर मोने जेवान से बोल रही होती है कि तुम मुझे चेयर करना और जब मैं कॉन्सर्ट को यहाँ पर वापस भी ले आऊँगी तब तुम मुझे कॉम्प्लीमेंट भी करना। फिर मोने सोंगचे से मिलने के लिए जाती है और उससे बोल रही होती है जो सेलिब्रिटी के फादर हैं वो तुम्हारी कंपनी के ग्रुप के एक मेंबर हैं और मैं उस सेलिब्रिटी से नहीं मिल पा रही हूँ, इस वजह से मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी हेल्प करो उससे मिलने में। सोंगचे बोल रही होती है कि मैं फ्री में तुम्हारी हेल्प नहीं करूँगी, इसके बदले में मुझे जेवान वापस चाहिए। मोने पूछ रही होती है कि तुम जेवान को इतना पसंद क्यों करती हो। मोने बोल रही होती है मुझे नहीं पता, शायद ये सेम रीज़न हो जैसे कि तुम पसंद करती हो उसे। तुम्हारे आने से पहले वो बहुत अलग था, मैं ही उसके साथ थी हमेशा से। फिर मोने बोल रही होती है तुम्हें रहना चाहिए था उसके साथ, तुम ही जेवान को छोड़कर गई थी और तुमने ही उस सीईओ से शादी करी थी। सुनकर सोंगचे को गुस्सा आ जाता है और उससे बोल रही होती है कि तुम यहाँ पर मेरी हेल्प मांगने के लिए आई हो। फिर मोने उसे रिक्वेस्ट कर रही होती है, फिर सोंगचे उसकी बात मान जाती है। इसके बाद मोने अपने ऑफिस में होती है तो फिर वहाँ पर एक स्टाफ मेंबर आता है और उससे बोल रहा होता है कि तुम्हारे लिए जोंगू ने एक लेटर भेजा है। जोंगू ने लेटर में लिखा होता है कि बहुत ही जल्द मेरा केस प्रोसिक्यूटर ऑफिस में जाने वाला है और मैं अपने सारे क्राइम वहाँ पर बताने वाला हूँ, बट मुझे चिंता है जेवान के बारे में, क्योंकि उसने ही मेरे लिए सारे डर्टी वर्क किए हैं। और मैं तुम्हें एक और ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ, तो फिर इस वजह से तुम मुझसे मिलने के लिए आओ आज। सोंगचे पता लगा लेती है कि वो सेलिब्रिटी कहाँ पर है, तो फिर मोनी को पता लगने के बाद वो उससे मिलने के लिए जाती है और बोल रही होती है कि तुम कॉन्सर्ट क्यों नहीं कर रहे हो। फिर वो सेलिब्रिटी बता रहा होता है कि तुम्हारे होटल का जो वाइस चेयरमैन है वो एक क्रिमिनल है, इस वजह से मैं वहाँ पर शो नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरी इससे इमेज ख़राब होगी। वहाँ पर बैकमी मौजूद होती है तो फिर वो मोने को बाहर भेज देती है। फिर वो सेलिब्रिटी को फ़ोटो दिखा रही होती है जिसमें कि वो एक लड़की के साथ होता है और वो उसे थ्रेटन कर रही होती है, तो फिर वो सेलिब्रिटी मान जाता है उसकी बात और वो कॉन्सर्ट करने के लिए तैयार हो जाता है। ये बात जेवन को पता चल जाती है तो फिर वो बैकमी से मिलने के लिए जाता है और उससे बोल रहा होता है कि तुम्हें सोंगचे ने नहीं बताया था कि वो सेलिब्रिटी कहाँ पर है, बट तुम वहाँ पर पहले से ही पहुँच गई थी, क्या ये भी एक कोइंसिडेंस था? बैकमी बोल रही होती शायद, और वैसे ही मैं चेयरमैन की हेल्प करना चाहती हूँ। जोंगू मोने को कॉल करता है, उससे बोल रहा होता है कि मैं सिर्फ कल तक ही वेट करूँगा, तुम्हें मुझसे मिलने के लिए आना होगा क्योंकि मैं अपने सारे क्राइम के बारे में कन्फेस कर दूंगा और साथ ही में जेवन भी इसमें फंस जाएगा। फिर मोने सारी मीटिंग को कैंसिल करवाती है और वो जोंगू से मिलने के लिए जाती है। मोने जोंगू से बोल रही होती है कि तुम जेवान को बहुत ज़्यादा हैरास कर चुके हो, अब तुम्हें क्या चाहिए। जोंगू हंस रहा होता है और बोल रहा होता है कि तुम्हें जेवान के बारे में बहुत ज़्यादा चिंता है, तो फिर तुम्हें उसे मना करना चाहिए था कि वो अपने फादर की रिपोर्ट ना करे पुलिस में। और उसकी बात का यकीन नहीं कर रही होती, तो फिर वो वहाँ पर रिपोर्ट निकालता है जो कि जेवान छोड़ के गया होता है और वो उसे रिपोर्ट दिखा रहा होता है। फिर वो अपने पॉकेट में से एक पेन ड्राइव बाहर निकालता है और बोल रहा होता है कि इसमें सारे वो सबूत हैं जो कि जेवान और मुझे हमेशा के लिए जेल में बंद करवा के रखेंगे। तुम्हारे पास दो ही रास्ते हैं, या तो तुम जेवान को मेरे साथ भेजो जेल, या फिर तुम मेरी हेल्प करो जेल से बाहर निकलने में। इसके बाद मोने वहाँ से चली जाती है। एक जगह पर जाकर वो रो रही होती है और बोल रही होती है कि जेवान उसे कभी भी प्यार नहीं किया है, वो सिर्फ उसे झूठ बोल रहा था। वो फैसला कर लेती है कि वो जेवान को माफ़ नहीं करेगी और वो उससे बदला लेगी। जेवान होटल में होता है तो फिर वहाँ पर उसे एक ट्रांसमीटर मिलता है। फिर वो सोंगचे के रेस्टोरेंट में जाता है और वहाँ पर बैकमी होती है। जेवान बैकमी से बोल रहा होता है कि मैंने एक रूमर सुना है कि हमारे होटल में एक गोस्ट रहता है जिसके जो ईयर है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। उस गोस्ट को सबकी स्टोरी सुनने में बहुत मज़ा आता है, तो फिर मुझे उस गोस्ट के साथ क्या करना चाहिए? बैकमी बोल रही होती है कि अगर तुमने उसकी टेल ढूंढ ली है तो फिर तुम्हें जब तक वेट करना चाहिए जब तक तुम्हें उसकी पूरी बॉडी ना मिल जाए। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। फिर वहाँ पर सोंगचे आती है और जेवान की ओर देख रही होती है। वो जेवान से बोल रही होती है कि तुम बहुत ज़्यादा परेशान हो, काफ़ी डेस्परेट भी हो। जेवान पूछ रहा होता है कि तुम क्या बोलना चाहती हो। सोंगचे कहती है क्या प्रिंसेस यानी मोने को पता है कि तुम उसके लिए क्या क्या कर रहे हो और तुम शायद उसका वेट कर रहे हो। तो फिर जेवान बोल रहा होता है कि मैंने कभी भी सीरियसली नहीं सोचा है कि मैं उसके पास वापस जा सकता हूँ अब। अगले दिन जेवान के पास जोंगू का कॉल आता है और वो जेल से रिहा हो गया होता है। जोंगो भी रोमन ली के साथ होता है। फिर रोमन ली जोंगू को अपनी मॉम यानी कि बैकमी से मिलाने के लिए ले जाता है। इसके बाद जेवान मोने से मिलने के लिए जाता है और उसे पूछ रहा होता है क्या तुम भूल गए हो जोंगू ने क्या क्या करा है। मोने बोल रही होती है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वैसे भी तुम्हारे फादर हैं और इसी वजह से तुमने उसकी सारी बातें मानी और ये सारे क्राइम करे। जेवान बोल रहा होता है कि ऐसी बात नहीं है। तो फिर मोने बोल रही होती है तुमने मेरे फादर के साथ ये सब क्यों किया, तुम्हारे पास कोई रीज़न भी नहीं है। मैंने नाटक किया है कि तुम मुझसे प्यार करने लग गए हो, बट ऐसा कुछ भी नहीं था और आज के बाद मैं नहीं चाहती हूँ कि तुम मुझसे मिलो, इस वजह से मैं तुम्हें आज ही जनरल मैनेजर की पोस्ट से हटा रही हूँ। रोमन ली अपनी मॉम के साथ होता है, उनसे बोल रहा होता है मुझे नहीं पता था कि मोने हेल्प करेगी जोंगू की उसे छुड़ाने में, आपने मुझे क्यों कहा कि मुझे उसकी हेल्प करनी चाहिए। तो फिर बैकमी बोल रही होती है मैं चाहती हूँ कि जेवान को डिस्ट्रैक्ट कर सकूँ इस वजह से। रात को जेवान अपने घर पहुँचता है तो फिर वहाँ पर सोंगचे होती है। फिर वो दोनों घर के अंदर जाते हैं और जेवान को बहुत तेज़ फीवर होता है। सोंगचे डॉक्टर को कॉल करने जा रही होती है बट जेवान उसे रोक लेता है और वो सोंगचे को वहाँ से जाने के लिए बोलता है। फिर सोंगचे वहाँ से चली जाती है। इसके बाद वो मोने से मिलने के लिए जाती है उसके घर पर। सोंगचे मोने से बोल रही होती है क्या तुम्हें पता भी है कि जेवान तुम्हारी वजह से कितना बीमार है और वो डॉक्टर के पास भी नहीं जा रहा है। तुम जेवान को अपने साथ में हॉस्पिटल ले जाओ और उसका इलाज कराओ, मैं तुमसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ। तुमने मुझसे पूछा था कि मैं जेवान को क्यों छोड़कर गई थी, बट मैं उसे छोड़कर नहीं गई थी। जो मेरी फैमिली थी बहुत ज़्यादा पुअर थी और जब मैं जेवान से मिली तो फिर उसकी भी ऐसी हालत थी। जब भी हम दोनों एक दूसरे को देखते थे तभी हमें हम दोनों को एक दूसरे का दुख दिखाई देता था, इस वजह से मैंने उसे जाने दिया। वो मेरे साथ आज तक नहीं हंसा था, बट जब से तुम उसकी लाइफ में आई थी उसने हंसना चालू कर दिया था। मोने बोल रही होती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर तुम उसे पसंद करती हो तो फिर तुम उसके पास जाओ, उसके साथ में रहो। सोंगचे उसकी बात मान जाती है और मोने से बोल रही होती है कि आज के बाद तुम जेवान के करीब मत जाना। इसके बाद वो जेवान के घर पर जाती है और वहाँ पर उसकी टेक केयर कर रही होती है। वो पूरी रात नहीं सोती और उसकी टेक केयर करती रहती है। अगले दिन जोंगू बैकमी से मिल रहा होता है। फिर बैकमी बोल रही होती है मैं जानती हूँ तुम चाहते हो कि जेवान मोने को परेशान करे, लेकिन अगर तुम मेरे लिए काम करना चाहते हो तो फिर तुम्हें डिसीजन अपने आप नहीं लेने होंगे, बल्कि मेरी सलाह लेनी होगी।
और जो भी मैं कहूँगी वो तुम्हें मेरी बात माननी होगी। तो फिर जोंगू उसकी बात मान जाता है। मोने होटल में होती है और वहाँ पर वो सेलिब्रिटी आता है रुकने के लिए। तो फिर वो सेलिब्रिटी जेवान की तारीफ कर रहा होता है और पूछ रहा होता है कि मैं उससे कब मिल सकता हूँ। मोने इस बारे में कुछ भी नहीं बोलती, वो सेलिब्रिटी से बोल रही होती है कि पहले मैं तुम्हारा रूम दिखाती हूँ और वो वहाँ से चली जाती है। अब जेवान के कुछ ही दिन बचे होते हैं और उसका कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होने वाला होता है। फिर सुवान जेवान से मिलने के लिए जाती है, उसे बता रही होती है कि तुमसे एक रिपोर्टर मिलने के लिए आया है। फिर वो रिपोर्टर जेवान से मिल रहा होता है, रिकॉर्डिंग दिखा रहा होता है। इस रिकॉर्डिंग में चेयरमैन आसन की मौत हो रही होती है। जेवान पूछ रहा होता है कि तुम मुझे ये क्यों दिखा रहे हो? फिर वो रिपोर्टर बोल रहा होता है कि इसे छुपाने के लिए मुझे जोंगू ने बहुत सारे पैसे दिए थे, बट अब मुझे परेशान कर रहा है वो। मैंने सुना है कि जोंगू तुम्हें स्पॉन्सर कर रहा था और जो करंट चेयरमैन है वो तुम्हारी लवर है, तो फिर मुझे लगा कि तुम इसमें इंटरेस्टेड होगे। फिर उसके बाद वो रिपोर्टर वहाँ से चला जाता है। रात को जेवान मोने से मिलने के लिए जाता है और उसे वो वॉच दे रहा होता है जो कि जोंगू ने उसे दी होती है। जेवान मोने से बोल रहा होता है कि अब से तुम्हें इस वॉच और होटल को संभालना है। मोने कुछ भी जवाब नहीं देती और वो अपने घर के अंदर चली जाती है। अगले दिन बैकमी किसी से बात कर रही होती है और बोल रही होती है कि अब हमारे प्लान का आखिरी पड़ाव आ गया है, अब जो हमारा टारगेट है वो है मोने। आज उस सेलिब्रिटी का कॉन्सर्ट होता है तो फिर वो अपनी कॉन्सर्ट की प्रिपरेशन कर रहा होता है, तभी अचानक से वहाँ पर आग लग जाती है और जितने भी इक्विपमेंट होते हैं वो सारे जल जाते हैं। उन्हें वो कॉन्सर्ट कैंसिल करना पड़ता है। फिर वहाँ पर जेवन आता है तो फिर मोने जेवन से बोल रही होती है तुम्हारे जाने से पहले मैं तुम्हारे सामने शो ऑफ करना चाहती थी कि मैंने ये अपने आप सक्सेसफुल करवाया है। जेवन मोने से बोल रहा होता है कि तुम अपने ऑफिस में जाओ, ये सारी चीज़ें मैं संभाल लूँगा। फिर वो सेलिब्रिटी से मिलने के लिए जाता है, उससे माफ़ी मांग रहा होता है। वो सेलिब्रिटी जेवन को डांट रहा होता है, बोल रहा होता है कि मेरे सारे इक्विपमेंट जल गए हैं, तुम इसका क्या करोगे अब। इसके बाद वहाँ पर मोने पहुँच जाती है और वो सेलिब्रिटी से माफ़ी मांग रही होती है। जब वो उसे माफ़ नहीं कर रहा होता तो फिर उसके सामने नील डाउन हो जाती है। फिर वो सेलिब्रिटी गुस्से में वहाँ से चला जाता है। कुछ देर बाद जेवान बेकमी के ऑफिस में जाता है और वहाँ पे कुछ ढूंढ रहा होता है। मैंने अपने ऑफिस में कैमरा भी लगाया होता है तो फिर उसमें जेवान का फेस नजर आ रहा होता है। बैक में पता चल जाता है कि जेवान उसके ऑफिस में है। अगले दिन जेवान होटल जा रहा होता है, तभी उसके पास किसी का कॉल आता है और उसे बता रहे होते हैं कि वो एक्सीडेंट कैसे हुआ, कि वहाँ पर आग कैसे लगी थी। फिर ये सुनने के बाद वो सुवन को कॉल करता है और उससे बोल रहा होता है कि तुम्हें मोने को रोकना है ऑफिस जाने से। सुवन उसकी बात मान जाती है और मोने को अपने साथ कहीं और लेकर जा रही होती है। जेवान होटल में जाता है और वहाँ पर अपने स्टाफ मेंबर से बात कर रहा होता है। फिर वो स्टाफ मेंबर बोल रहे होते हैं मुझे लगता है कि ये सब किसी ने प्लान करके किया है। इसके बाद वो मीटिंग रूम में जाता है और वहाँ पर मीटिंग चल रही होती है। तो फिर डायरेक्टर बोल रहे होते हैं कि चेयरमैन ने जो पे होता है उसे कम कर दिया और साथ ही में बजट भी, इसी वजह से उस रूम में आग लग गई थी। मोने सुवान से पूछ होती है क्या तुम्हें जेवान ने ऑर्डर दिया है मुझे ऐसे घुमाने के लिए और होटल ना ले जाने के लिए? होटल में कुछ हुआ है इस वजह से तुम ऐसा कर रही हो। तो फिर सुवान कुछ भी नहीं बोल रही होती। अभी मोने के पास बेकमी का कॉल आता है और वो उससे बोल रही होती है क्या तुम अभी भी जेवान के बैग के पीछे छुपोगी और तुम सच्चाई नहीं जानना चाहोगी। इसके बाद वो होटल पर पहुँचती है और सारी बातों को पता चलता है। फिर वो जेवान से मिलने के लिए जाती है, उससे बोल रही होती है कि तुम्हें फायर कर दिया गया है, तो फिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और तुम्हें पता है कि मेरे फादर ऐसे कोई चीज़ नहीं कर सकते हैं। जेवान बोल रहा होता है कि मुझे पता है। तो फिर मोने पूछने लग जाती है अगर तुम्हें पता है तो फिर तुमने मुझसे क्यों छुपाया। जेवान बोल रहा होता है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो सारे लोग क्या बोल रहे हैं, बट वो सारे तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे। उन्हें बोल रही होती है क्या तुम ये सब मेरे लिए कर रहे हो, बट मुझे नहीं लगता है तुम ये सब अपने लिए कर रहे हो और मैं जोंगू की तरह तुम्हारी भी एक डॉल हूँ।
मोने वहाँ से जा रही होती है, तभी जेवन उससे रोकता है और बोल रहा होता है कि अगर ये काम जोंगू ने ना किया हो तो फिर तुम क्या करोगी? मोने बोल रही होती है वो तुम्हारे फादर हैं, इस वजह से तुम उन्हें सपोर्ट करोगे और जोंगू के अलावा ये कौन कर सकता है? जेवन बोल रहा होता है ये सब बेकमी ने किया है। मोने नहीं मान रही होती, पूछ होती है क्या तुम्हारे पास कोई एविडेंस है? जेवन बोल रहा होता है कि तुम्हें वो टेप रिकॉर्डर बेकमी ने दिया था और मैंने वो टेप रिकॉर्डर जानबूझ के रिकॉर्ड किया था, वो अपने ऑफिस में रखा था मैंने, और वो बेकमी के पास कैसे आया और उसने तुम्हें क्यों दे दिया? मोने कुछ भी नहीं बोलती और वहाँ से चली जाती है। इसके बाद जेवान जोंगू से मिलने के लिए जाता है, उससे पूछ रहा होता है क्या इसके पीछे बेकमी का हाथ है? जोंगू बोल रहा होता है ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि मैं तो बेकमी का दुश्मन हूँ। मोने बेकमी से मिलने के लिए जाती है, उससे पूछ रही होती है कि तुमने जो मुझे रिकॉर्डर दिया था वो तुम्हें कहाँ से मिला था? फिर वो कुछ फ़ोटोज़ निकालती है, उन फ़ोटोज़ में जेवान और जोंगू साथ में होते हैं। बोल रही होती है कि जब तुम्हारे फादर की मौत हो गई थी तो फिर मैंने जेवान और जोंगू को सस्पेक्ट किया था और तुमने जोंगू की हेल्प करी उसे बेल करवाने में, जबकि तुम्हें पता है कि उसने तुम्हारे फादर पे क्या क्या इल्ज़ाम लगाए हैं। जेवान एक जगह पर जाता है और वहाँ पर जो वीडियो मिला होता है रिपोर्टर से वो उसे क्लीन करवा रहा होता है। फिर वो आदमी जेवन को बता रहा होता है कि इस वीडियो में एक लेडी भी है। इसके बाद जेवन बेकमी से मिलने के लिए जाता है और वो अपने साथ अपनी कार में बैठा उसे कहीं लेकर जा रहा होता है। बेकमी कार रोकने के लिए बोल रही होती है। जेवन पूछ रहा होता है कि तुम मुझे बताओ कि तुम कौन हो। रोमनली जेवन को देख लेता है बेकमी को ले जाते हुए, तो फिर वो भी उसका पीछा कर रहा होता है और आके जाके वो उसकी कार रोक देता है। फिर वो दोनों कार से बाहर निकलते हैं और लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। जेमान रोमनली से बोल रहा होता है कि तुम मेरे लिए वेट करना, मैं पता लगा के रहूँगा कि तुम दोनों कौन हो। उसके बाद रोमनली अपनी मॉम को लेकर चला जाता है। रात को उसकी मॉम घर पर होती है और उसके सर में पेन हो रहा होता है। इस वजह से अगले दिन बेकमी होटल में एक मीटिंग रखवाती है बिना बताए मोने को। जेवान को ये बात पता चल जाती है तो फिर वो अगले दिन मोने को उस मीटिंग में ले जा रहा होता है। जब तक मोने वहाँ पर पहुँचती है तब तक मीटिंग खत्म हो जाती है। तो फिर वहाँ पर बेकमी खड़ी होती है और मोने से बोल रही होती है कि यहाँ पर मैं डिक्लेयर करती हूँ कि तुम्हें चेयरमैन की पोजीशन से हटाया जा रहा है। मोने बोल रही होती है कि अभी मैं एक स्टैंड बाय डायरेक्टर हूँ और मेरे पास सबसे ज़्यादा शेयर है होटल सील के, इस वजह से मैं एक और मीटिंग बुलाऊंगी। फिर उसके बाद रोमन ली एक कॉन्ट्रैक्ट देता है जेवन को और बोल रहा होता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट चेयरमैन आसंग ने साइन किया था। उन्होंने अपने स्टॉक कोलेटर पर रख के मुझसे लोन लिया था और वो लोन नहीं चुका पाए, इस वजह से कानूनी तौर पर जो भी मोने की एसेट है और वो शेयर्स हैं वो सारे मेरे नाम पे हो जाएंगे। मोने को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। फिर जेवन उसे बाहर लेकर जा रहा होता है। मोने बोल रही होती है कि मैं शांत नहीं हो सकती हूँ, मेरे फादर के ऊपर क्या क्या इल्ज़ाम लगे हैं। तभी जेवन को गुस्सा आता है और उससे बोल रहा होता है मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि तुम्हें किसी पर ट्रस्ट नहीं करना है। मोने बोल रही होती है जब से मैं यहाँ पर आई हूँ मुझे मेरे फादर बैकमे और तुमने यही कहा है कि मुझे किसी पर ट्रस्ट नहीं करना है। क्या ये जगह लोगों के रहने के लिए नहीं है? किसी पर ट्रस्ट करना और किसी को पसंद करना यहाँ पर इतना खतरनाक क्यों है? जेवन बोल रहा होता है कि तुम अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर सकती हो जब तक कि तुम स्ट्रांग नहीं बन जाती हो, और यही सेम तुम्हारे फादर के साथ भी हुआ था। मोने बोल रही होती है कि तुम मुझे समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है और वैसे भी तुम बेकमी और जोंगू सारे सेम ही हो। ये कहकर मोने वहाँ से चली जाती है। फिर इसके बाद वो सुवन के साथ होती है और बोल रही होती है कि मैं अगले दो घंटे में यहाँ पर एक और मीटिंग करवा रही हूँ।
इसके बाद मोने सोंगचे से मिलने के लिए जाती है और वो उसे रिक्वेस्ट कर रही होती है। सोंगचे पूछ होती है तुम्हें क्या हेल्प चाहिए? फिर मोने बोलती है कि मुझे पैसे चाहिए। जितने पैसे मोने मांग रही होती है सोंगचे उतने पैसे देने से मना कर देती है। इसके बाद मोने वहाँ से जा रही होती है। फिर सोंगचे से रोकती है और उससे बोल रही होती है, मैं चाहती हूँ तुम जेवान से दूर चली जाओ, अगर तुम्हें कॉलेप्स होना है तो फिर तुम अकेले कॉलेप्स हो। मोने बोल रही होती है कि उसने तुमसे कहा है कि वो तुम्हें वुमन की तरह नहीं देखता है, फिर भी तुम उसके लिए डेस्परेट क्यों हो इतनी? और ये वैसे भी एक इल्यूजन की तरह है। और ये कहकर मोने वहाँ से चली जाती है। मोने मीटिंग रूम में होती है बट वहाँ पर कोई भी नहीं आता। फिर बैकमी आती है उससे बोल रही होती है कि यही तुम्हारा स्टेटस है, तुम्हारे कहने पर यहाँ पर कोई भी नहीं आया। मोने पूछ रही होती है कि तुमने मुझे जानबूझकर अप्रोच किया था ना? मैं मना करते हुए कह रही होती है कि मैंने तुम्हें कभी अप्रोच नहीं किया, बल्कि तुम मेरे पास आई थी हेल्प के लिए, तुम एक फूल थी, इस वजह से मैंने तुम्हें डिसीव किया। मोने बोल रही होती है कि तुमने मेरे फादर की डायरियाँ चुराई हैं। बैकमी मना करते हुए कह रही होती है तुम्हारे फादर ने मुझे डायरियाँ अपने आप दी हैं, कि तुम्हारे फादर भी एक फूल थे और वो पता नहीं लगा पाए कि उनका कौन दोस्त है और कौन एनिमी है। जेवान होटल में होता है तो फिर वहाँ पर एक स्टाफ मेंबर आता है और वो जेवान से बोल रहा होता है मुझे नए चेयरमैन ने ऑर्डर दिया है कि मैं तुम्हें होटल में घुसने ना दूँ, अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो फिर मुझे जॉब से निकाल देगी। जेवान बैकमी से मिलने के लिए जाता है। बैकमी से बोल रही होती है तुम कल के मुकाबले काफ़ी शांत लग रहे हो और तुम्हारी यहाँ पर कोई जगह नहीं है, तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। फिर जेवान वहाँ से चला जाता है। रात को सोंगचे से मिलने के लिए जाता है, उससे बोल रहा होता है कि जो मैं कहने वाला हूँ उसके बाद शायद तुम मुझे चांटा भी मार दो, पर तुम मेरे लिए एक फेवर कर दो। तो फिर सोंगचे बोल रही होती है क्या ये फेवर मोने के लिए है? जेवान हाँ बोलता है और पूछ रहा होता है कि तुम्हारी क्या कंडीशन है। तो फिर सोंगचे उसके करीब जाती है और उसे किस कर रही होती है, बट जेवान उसे किस नहीं करता। फिर सोंगचे बोल रही होती है कि मैं नहीं चाहती हूँ कि तुम मेरे पास आओ, बट मैं ये भी नहीं चाहती हूँ कि तुम मोने के पास जाओ। मुझे नहीं फ़र्क पड़ता कि तुम क्या प्लानिंग कर रहे हो, बट मैं चाहती हूँ कि तुम यहीं पर रहो। तो फिर जेवान बोल रहा होता है ये तो अच्छी बात है कि तुमने मुझसे ये नहीं कहा कि मैं मोने के पास वापस जाऊँ। सोंगचे जेवान की हेल्प करने के लिए तैयार होती है और उससे बोल रही होती है कि अब तुमने प्रॉमिस कर लिया है और तुम्हें ये प्रॉमिस रखना होगा। अगले दिन सुबह जेवान मोने के घर पर जाता तो देखता है कि वहाँ पर मोने नहीं होते और उसका सारा सामान वहाँ से हटा दिया गया होता है।